Hello guys, welcome to Tacit classes English with Monika. आज हम पढ़ेंगे लॉस्ट SPRINGCHAPTER के MCQs। इस चैप्टर का लाइन टू लाइन हिंदी में एक्सप्लेनेशन मैं आपको पहले समझा चुकी हूँ। वो वीडियो आपने अभी तक नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। पहले आप उस वीडियो को अच्छे से देख लीजिए, उस चैप्टर को, दोनों स्टोरी चैप्टर की आप अच्छे से समझ लीजिए, तभी आपको ये MCQ, MCQs अच्छे से समझ आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। What is the metaphorical symbol of Seemapuri in the lesson? इस लेसन में सीमापुरी का मेटाफोरिकल सिंबल क्या है, क्या बताया गया है? Poverty, exploitation, enjoyment, a little hell. तो इसका आंसर है a little hell. Why is the author calling garbage as gold in the story? इस स्टोरी में गार्बेज को ऑथर ने गोल्ड क्यों कहा है? ये गोल्ड की तरह क्यों बताया है कि वो सोने की तरह है? Because of jewels in it, क्योंकि उसके अंदर ज्वेलरी है, ज्वेल्स है। Because of games in it, या क्योंकि उस गार्बेज में गेम्स है, खेल है। Because of gold in it, या फिर उसमें सोना है। Because of its encashment value, या फिर उस गार्बेज की जो वैल्यू है वो कैसी है, इनकैशमेंट है, यानी उस गार्बेज की वैल्यू उन रैग पिकर्स के लिए अपनी जीविका उपार्जन की है, उससे वो पैसे मिलते हैं उनको, इसलिए उसकी वैल्यू क्या है, इनकैशमेंट वैल्यू है, इसलिए राइटर ने उसको क्या कहा है, गोल्ड कहा है। What is the meaning of Sahib Alam? Sahib Alam का मीनिंग क्या है? Owner, rich man, poor man, lord of universe. तो साहिब आलम का मीनिंग है लॉर्ड ऑफ यूनिवर्स, यानी इस ब्रह्मांड का ईश्वर। How is Mukesh attitude different from that of his family? Mukesh का एटीट्यूड अपनी फैमिली से कैसे डिफरेंट था? Being daring, firm and clear, being a fighter, being a coward, not clear. तो जो मुकेश था उसका बिहेवियर, उसका एटीट्यूड कैसा था? Being daring, firm and clear. The city of Firozabad is famous for what? ये सिटी जो है फिरोजाबाद, जो सेकंड स्टोरी में बताई गई है, वो किसके लिए फेमस थी? फॉर कास्टिज्म, जातिवाद के लिए, for rag pickers, rag pickers के लिए, फॉर पॉवर्टी, गरीबी के लिए, फॉर बैंगल्स। तो इसका आंसर आप सबको पता है, for bangles.
What are the reasons for the migration of people from villages to city in the lesson? इस लेसन में लोग विलेजेस से माइग्रेट करके सिटीज़ में क्यों आए हैं? माइग्रेट करना मतलब स्थानांतरण करना, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना, ठीक है। Sweeping the house and fields by storm, no money, education and unemployment, safety. क्या कारण था आने का? कि sweeping the house and fields by storm, की स्टॉर्म से, आंधी से, तूफान से उनके घर, फील्ड सब जो है बिल्कुल सफ़ा हो गए थे, बर्बाद हो गए थे, या उनके पास पैसे नहीं थे, या वो पढ़ने के लिए और बेरोज़गारी, अपनी बेरोज़गारी की वजह से वो यहाँ पर आए थे, या अपनी सेफ्टी के लिए। तो इसका आंसर है sweeping the sweeping of house and fields by storms. What what excuse do the rag pickers give for not wearing chappals? वो जो रैग पिकर्स बच्चे थे वो क्या एक्सक्यूज़ देते थे चप्पल ना पहनने का? मदर्स डोंट गिव, मम्मी ने नहीं दी। नो इंटरेस्ट, कोई इंटरेस्ट नहीं है चप्पल पहनने में। आर ट्रेडिशन, या एक परंपरा है चप्पल ना पहनना। ऑल दीज, तो इसका आंसर है ऑल दीज, वो ये सारे बहाने बनाया करते थे। What is the function of glass blowing industry? Glass blowing industry में क्या फंक्शन होता था, क्या काम होता था? टू मेक विंडोज़, विंडोज़ बनाई जाती थी। टू मेक डोर्स, डोर्स बनते थे। टू मोल्ड ग्लास, या ग्लास को मोल्ड किया जाता था, पिघलाया जाता था। To mould glass and make colourful bangles, ये ग्लास को, कांच को पिघला के कलरफुल बैंगल्स बनाई जाती थी, ठीक है, ये आंसर है इसका। What are the hazards of working in the glass bangles industry? Glass bangle industries में क्या खतरा था? लोग वाग वहाँ जो काम करते थे उनके लिए क्या खतरे की बात थी? हैजर्ड्स मीन्स खतरा क्या था? पुअर हेल्थ, उनकी हेल्थ का खतरा था उन्हें, हैं। इम्पेयर्ड विज़न, इम्पेयर्ड विज़न मतलब कि मतलब उनकी जो विज़न था, उनकी दृष्टि थी, वो ख़राब हो जाती थी। मिजरेबल लाइफ, लाइफ में परेशानियाँ आ जाती थी। ऑल ऑफ दीज, ये सभी उसके खतरे थे, सारे खतरे होते थे कि उनकी हेल्थ भी ख़राब होती थी, विज़न भी ख़राब होता था, लाइफ में भी परेशानी आती थी। ये सब कुछ किसकी वजह से होता था? ग्लास बैंगल इंडस्ट्री की वजह से। Who are responsible for the poor condition of bangle makers in Firozabad? Firozabad में बैंगल मेकर्स की जो पुअर कंडीशन थी उसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल था? Parents, society, bureaucrats, all of those, all of these. तो इसका आंसर है ऑल ऑफ दीज, ये सभी लोग इसके लिए रिस्पॉन्सिबल थे।
He is content to dream of cars. Who is he being talked about? इसमें बताया गया है कि जो कार के ड्रीम के बारे में बात करता था, जो कार के ड्रीम के बारे में कहता था, वो वो ही है कौन आखिर? Who is ही? ये ही है कौन? मुकेश, साहिब, साहूकार या पॉलिटिशियन? तो इसका आंसर है Mukesh. The author advise Sahib to go to, जो ऑथर हैं उनने साहिब को क्या एडवाइस दी थी, कहाँ जाने के लिए कहा था? स्कूल, कॉलेज, क्लब, प्लेग्राउंड। तो इसका आंसर है स्कूल। उन्होंने उसे स्कूल जाने को कहा था। Why did Sahib and his family move to Delhi? Sahib और उसकी फैमिली जो है दिल्ली क्यों मूव कर गए? Because storm had swept away their fields and house, their village was flooded, there were landslide, there was a deadly epidemic in the village. क्या हुआ था कि स्टॉर्म से, आंधी से, तूफान से क्या हुआ था, उनकी फील्ड, घर सब बर्बाद हो गया था, सब कुछ ख़राब हो गया था, या उनके गांव में बाढ़ आ गई थी, या फिर उनके गांव में भूस्खलन हुआ था, लैंडस्लाइड हुई थी, या फिर वहाँ पर महामारी फैली हुई थी। तो आंसर है because storm had swept away their fields and homes, इसीलिए साहेब की फैमिली जो है move to Delhi. Okay, the sahukars, the middleman, the policeman, the keepers of the law, the bureaucrats and the politician together these people. ये जो सारे लोग थे, साहूकार, मिडिलमैन, पॉलिटिशियन, ब्यूरोक्रेट्स, ये सब लोग उन लोगों के साथ क्यों थे? किन लोगों के साथ? बैंगल्स मेकर्स के साथ क्यों थे? Work for the benefit और बैंगल मेकर्स, कि उनके साथ काम करेंगे और उससे फ़ायदा होगा, इसलिए। Impose the baggage on the child that he can not put down, कि बच्चों के ऊपर और ज़्यादा बोझा लाद दिया जाए, और ज़्यादा काम का भार दे दिया जाए उनको, जिससे वो उससे उठ ही ना पाएँ, इसलिए वो लोग सब उनके साथ थे। Worked for the upliftment of women, या फिर वो वुमेन्स के अपलिफ्टमेंट यानी उनके उद्धार के लिए, उनको ऊंचा उठाने के लिए काम करना चाहते थे, इसलिए साथ में थे। एबॉलिश्ड चाइल्ड लेबर, या चाइल्ड लेबर से मुक्ति दिलाना चाहते थे, वो बिल्कुल दूर करना चाहते थे, चाइल्ड लेबर ना हो बिल्कुल, ऐसा चाहते थे वो। नहीं, इसका आंसर है impose the baggage on the child that he can not put down.
The squatters in Seemapuri arrived as refugee from Bangladesh in. ये जो स्क्वेटर्स थे, जो ये विशिष्ट लोग थे, वो सीमापुरी में आए थे बांग्लादेश से। कब आए थे? 1965 में, 1971 में, 1982 में या 1986 में? तो आंसर है 1971 में। Who will be hauled up by the police if they try to get organised? Who will be hauled up मतलब पुलिस के द्वारा, who will be hauled up by the police, police के द्वारा किसको जो है खींच के बिल्कुल हटा दिया जाता था, भगा दिया जाता था अगर वो कुछ ऑर्गेनाइज करने की कोशिश करते थे तो? The old citizens, old citizen को, the owner of the factories, factory के ओनर्स को, the group of young man या ग्रुप ऑफ यंग मैन्स को, या मुकेश फैमिली को, किसको? The group of young man. She has not enjoyed a full meal in her entire life, entire lifetime. Who is she in the given sentence? ये जो सेंटेंस दिया गया है इसमें क्या कहा गया है? She has not enjoyed a full meal in her entire lifetime, यानी उसने अपने जीवन में कभी भी फुल मील, पूरा पेट भर के खाना एंजॉय नहीं किया है। तो ये शी है कौन आखिर? The elderly woman sitting close to Savita, वो बूढ़ी औरत जो सविता के बगल में बैठी हुई थी, पास में बिल्कुल। मुकेश सिस्टर इन लॉ या मुकेश की भाभी, मुकेश मदर या मुकेश की मदर थी वो, या मुकेश ग्राम ग्रैंड मदर या उसकी दादी थी। तो आंसर है the elderly woman sitting close to Savita. Savita a young girl is seen by the author. Savita जो एक यंग लड़की है, जब ऑथर ने उसे देखा तो वो क्या कर रही थी? स्टिचिंग क्लॉथ्स, कपड़े सिल रही थी, वॉशिंग क्लॉथ्स, कपड़े धो रही थी, soldering pieces of glass, glass के पीसेस को सोल्डरिंग कर रही थी यानी उनको जोड़ रही थी, चिपका रही थी, एम्ब्रॉयडरिंग अ शीट या एक शीट पर कढ़ाई कर रही थी। तो आंसर है soldering pieces of glass, glass के पीसेस को वो चिपका रही थी एक दूसरे से, ठीक है, सोल्डरिंग कर रही थी उनकी। Can a God give lineage ever be broken? The words were spoken by, ये जो वर्ड्स थे can God given lineage ever be broken, किसने कहे थे? मुकेश ने, मुकेश की ग्रैंड मदर ने, मुकेश के ग्रैंडफादर ने या ऑथर ने? ये कहे थे मुकेश की ग्रैंड मदर ने। मुकेश फादर इज अ, मुकेश के फादर कौन थे? Car driver, bangle maker, cracker maker या मैकेनिक? मतलब वो कार ड्राइव करते थे या बैंगल्स बनाते थे या पटाखे बनाते थे या वो एक मैकेनिक थे? तो वो एक बैंगल मेकर थे, यानी वो चूड़ियाँ बनाते थे।
What did Mukesh want to become on growing up? Mukesh, what did Mukesh want to become on growing up? Mukesh जो है बड़ा होके क्या बनना चाहता था? A motor mechanic, a shopkeeper, a bangle maker, a carpenter. तो आंसर है आ मोटर मैकेनिक। वो एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता था बड़ा होके। Saheb did not like to work in the tea stall because, Saheb जो है टी स्टॉल में काम करना पसंद नहीं करता था। क्यों? He was getting only eight hundred rupees, उसको केवल एट हंड्रेड रुपीज़ मिलते थे इसलिए पसंद नहीं था उसे। He hated the steel canister, यह स्टील कैंस्टर को पसंद नहीं करता था वो। He was no longer his own master, या फिर अब वो अपना खुद का मालिक नहीं था, वो क्या था, अब नौकर था वहाँ पर वो। He had to carry heavy bags now, अब उसे जो है हैवी हैवी बैग वहाँ उठाने पड़ते थे, इसलिए उसे पसंद नहीं था। तो आंसर है he was no longer his own master, अब वो अपना खुद का स्वामी नहीं था, अब वो वहाँ पर नौकर था। जब वो रैक पिकिंग करता था तो वो अपने मन का मालिक था ना, जब मन किया तब काम किया, जब नहीं किया तो नहीं किया। अभी तो जब वो नौकर बन गया है तो उसे काम तो करना ही है, गुलामी करनी पड़ेगी, इसलिए अब उसे अच्छा नहीं लगता था। तो इसका आंसर है he was no longer his own master. Mukesh house is covered with, Mukesh का हाउस किससे कवर्ड था, किससे ढका हुआ था? स्टोन्स, ब्रिक्स, टाइल्स या थैच? तो उसका घर ढका हुआ था थैच से, यानी घास फूस से। जैसे घास फूस के छप्पर डाल दिए जाते हैं उससे उसका घर कवर्ड था। The families of the bangle makers live in, जो बैंगल मेकर्स की फैमिली थी वो रहती थी कहाँ पर? कंफर्टेबल एनवायरनमेंट में, बिग हाउसेज में, वेरी स्मॉल हाउसेज में या फैक्ट्रीज में? तो आंसर है very small houses. Garbage to the rag picker is, rag pickers के लिए गार्बेज क्या था? Money, daily bread, a roof over their heads, gold या सिल्वर? तो आंसर है daily bread. For the rag pickers food is more important than, rag picker के लिए जो है फूड ज़्यादा इम्पोर्टेंट था और किसी चीज़ से। वो और किसी चीज़ क्या थी? फूड मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग थी उनके लिए। क्लॉथ्स इम्पोर्टेंट नहीं थे, शूज़ नहीं थे, आइडेंटिटी, शेल्टर, क्या चीज़ थी ऐसी? तो था आइडेंटिटी। क्यों ऐसा आइडेंटिटी को यहाँ लेके आए हम? क्योंकि वो लोग बांग्लादेश से आए थे, रिफ्यूजी थे, तो लोग क्या कहते थे, उनका आइडेंटिटी प्रूफ मांगते थे। लेकिन ये उनके लिए आइडेंटिटी इतनी ज़रूरी नहीं थी, ज़रूरी क्या था, उनका खाना, फूड उनके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी था। Food is more important than identity.
The author visited the town and temple of Udupi after 10 years, 5 year, 30 year और 15 ईयर्स। कितने वर्षों बाद वो उडुपी के टेम्पल में गई थी? 30 ईयर्स बाद। The man from Udupi was the son of an, जो उडुपी में उनको आदमी मिला था वो सन किसका था, किसका बेटा था वो? And doctor, and son of an doctor, teacher, priest, engineer, तो है प्राइस्ट का बेटा था वो, ठीक है। साहिब फुल नेम वाज, साहिब का फुल नेम क्या था? मुगल आजम, साहिब आलम, शहंशाह आलम या शाहजहां? तो उसका नाम था Sahib Alam. Sahib profession was that of a, Sahib, Sahib का प्रोफेशन क्या था? Cook, rag picker, bangle seller, driver. तो इसका आंसर है rag picker. What change did Anees Jung see in Sahib when she saw him standing by the gate of the neighbourhood club? जब हमारी राइटर अनीस जुंग ने साहिब को देखा कि वो कहाँ खड़ा हुआ है, नेबरहुड यानी बगल के क्लब के गेट पर वो खड़ा हुआ है, तो उन्होंने क्या चेंज देखा उसमें? As if lost his freedom, जैसे उसने अपनी फ्रीडम खो दी हो। लॉस्ट ओनरशिप, जैसे ओनरशिप खो दी हो अपनी उसने। लॉस्ट जॉय, उसका आनंद खो गया हो। ऑल ऑफ दीज, तो आंसर है ऑल ऑफ दीज। ये सारी चीज़ें उनको उसके अंदर दिखाई दी थी। वेयर इज सीमापुरी? सीमापुरी कहाँ है? In Noida, South Delhi, North Delhi, East Delhi. तो साउथ सीमापुरी है ईस्ट दिल्ली में। Why did Sahib leave his house? Sahib ने अपना घर क्यों छोड़ा? Because the storm swept away his house and field, to enjoy a life of leisure, to find friends, to get to college. किस लिए छोड़ा था उसने अपना घर? कि स्टॉर्म से सब कुछ स्वेप्ट अप हो गया था, सब कुछ सफ़ा हो गया था, उसके घर, उसकी फील्ड, या फिर उसने अपनी लाइफ को एंजॉय करने के लिए, या अपने फ्रेंड्स को ढूंढने के लिए, या फिर कॉलेज जाने के लिए अपना घर छोड़ा था। तो आंसर है because the storm swept away his house and field. बच्चों ये क्वेश्चन तीन तरीके से लिखा है इसमें हमने, ठीक है। अब ये थर्ड टाइम इस ये बिल्कुल वही सेम आंसर आया है इसका। Sahib hailed from which place? Sahib जो है किस प्लेस से था? दिल्ली से, सीमापुरी से, ग्रीन फील्ड्स ऑफ ढाका या नन? तो आंसर है ग्रीन फील्ड्स ऑफ ढाका, क्योंकि वो बांग्लादेश से आया था।
Name the birth place of the author. अब ये जो हमारी ऑथर हैं अनीस जंग, इनका बर्थ प्लेस क्या था? यूएसए, कैलिफोर्निया, कोची या राउरकेला? तो आंसर है Rourkela. Is Saheb happy working at the tea stall? क्या साहिब जो है टी स्टॉल पर काम करके बहुत खुश था? यस, हाँ। यस ही अर्न मनी, हाँ क्योंकि वो पैसे कमा रहा था। नो अर्न मनी, वो पैसे नहीं कमा रहा था। No earning but no freedom, नहीं वो कमा तो रहा था लेकिन उसकी फ्रीडम नहीं थी, वो आज़ाद नहीं था वहाँ पर। तो यही इसका आंसर है, no earning but no freedom. Who was Saheb? Saheb कौन था? Shopkeeper, a servant, a rag rag picker, all. तो आंसर है a rag picker. According to the author what was garbage for the parents? Author के अकॉर्डिंग ये जो गार्बेज थी वो पेरेंट्स के लिए क्या थी? मीन्स ऑफ एंटरटेनमेंट, वो उनके मनोरंजन मनोरंजन का साधन थी। मीन्स ऑफ जॉय, आनंद का। मीन्स ऑफ सॉरो, दुख का मीन्स, दुख के लिए थी, दुख के कारण बन रही थी वो। मीन्स ऑफ सर्वाइवल, तो इसका आंसर है मीन्स मीन्स ऑफ सर्वाइवल, यानी उनके जीने के लिए वो ज़रूरी थी, जीविका उपार्जन का वो साधन थी। गार्बेज जो था वो जीविका उपार्जन का साधन क्यों था? क्योंकि बच्चे क्या करते थे, उसमें से रैग पिकिंग करते थे और उससे क्या होता था, उनको ब्रेड बटर मिलता था। ठीक है, तो इसका जो है पेरेंट्स के लिए क्या था, वो मीन्स ऑफ सर्वाइवल था। What is the central theme of the story Lost Spring? ये जो स्टोरी है लॉस्ट स्प्रिंग, इसकी सेंट्रल थीम क्या है? Pitiable poor children and their lost childhood, garbage, Saheb and Mukesh या स्प्रिंग सीजन। क्या है इसकी मेन थीम? तो इसकी मेन थीम है pitiable poor children and their lost childhood, यानी बच्चों की दयनीय स्थिति और उनका खोया हुआ बचपन। This story is an excerpt from which book of the author? Author की किस बुक से इस स्टोरी को लिया गया है? Lost Spring, stories of stolen childhood, Unveiling India, Breaking the Silence, the Song of India. तो इसका आंसर है Lost Spring, stories of stolen childhood. What do the boys appear like to the author in the story? इस स्टोरी में बच्चे किस तरीके से अपीयर होते हैं ऑथर के अकॉर्डिंग? मॉर्निंग क्रोज, या क्रोज की स्पेलिंग बच्चों गलत प्रिंट हो गई है, C R O W S होना चाहिए। Morning crows, morning birds, evening crows, evening birds. तो इसका आंसर है मॉर्निंग बर्ड्स। ये बच्चे वहाँ अपेयर होते थे मॉर्निंग बर्ड्स की तरह।
What does the author analyse in the story? इस स्टोरी में ऑथर ने क्या एनालाइज किया है? Rich people, garbage, her works, poor children and their exploitation. तो ऑथर ने एनालाइज किया है पुअर चिल्ड्रन और उनका एक्सप्लॉयटेशन यानी उनका शोषण, कैसे उनका शोषण किया जाता है। तो बच्चों।